Good morning dear students. आज के क्लास में हम लोग हिंदी लिटरेचर का पाठ तोता के बारे में एक बहुत ही प्यारी कविता पढ़ेंगे और साथ-साथ इस कविता में आए हुए शब्दों को हम लोग देखेंगे, जिसमें ओ की मात्रा वाले शब्दों का हम लोग अभ्यास भी करते जाएंगे। तोता आपके आसपास पड़ोस में या आकाश में आपने देखा ही होगा। लोग क्या करते हैं, बहुत ही शौक से अपने घरों में तोते को पालते हैं, पिंजड़े में रखते हैं और उसको अपने घरों में पालते हैं। तोते के बारे में कहा जाता है कि वो इंसान की या किसी भी लोगों की बातों को वो नकल करता है और नकल करके वो बोलता है। जो इंसान उसको सिखाते हैं वही चीज़ वो नकल करके बोलता है। तो सबसे पहले इस लेसन को हम लोग रीडिंग करते हैं। चलिए शुरू कीजिए, अपनी अपनी बुक आप लोग खोल लेंगे और देखते जाएंगे कि इस कविता में क्या-क्या कहा गया है। और साथ-साथ इस पाठ में आप लोग ओ की मात्रा वाले शब्दों को भी ध्यान रखेंगे। तोता, इस लेसन का नाम है तोता। ये एक कविता है, प्राकृतिक कविता है। इसमें तोते के बारे में बताया गया है। यह पिंजड़े में बैठा तोता, हंसता गाता रोता सोता। सुबह सवेरे यह जग जाता, तब से राम नाम है गाता। जब कोई बाहर से आता, तब यह चौकन्ना हो जाता। कहता है आओ जी आओ, पियो चाय खाना भी खाओ। सबका मन यह खुश कर देता, नहीं किसी से कुछ भी लेता। तो इस पैराग्राफ में पोएट हमसे कवि हमसे यह बता रहे हैं कि तोता जो है लोग अपने शौक़ के लिए घरों में पालते हैं, पिंजड़े में बंद करके रखते हैं और वो इस तरह से उसकी एक ज़िंदगी बन जाती है पिंजड़े के अंदर ही। तो जैसे हम लोग घर में रहते हैं, घर में अपने सारे काम करते हैं, खाना पीना, नाचना गाना, उठना बैठना, टीवी देखना, वैसे ही तोते की सारी दिनचर्या है, रोज़ रूटीन, डेली रूटीन उसका कहाँ होता है, पिंजड़े के अंदर ही होता है। वह हंसता गाता रोता सोता सब कुछ पिंजड़े के अंदर ही करता है। सुबह सवेरे जग जाता है, तब से वो राम नाम ही गाता है। जैसे आप जो कुछ भी सिखाएंगे उसे, अगर आप अच्छी बातें सिखाएंगे तो वो अच्छी बातें बोलेगा, अगर आप उसे गाली सिखाएंगे तो वो गाली भी देना शुरू करता है। तो हमें अच्छी बातें ही सिखानी चाहिए।
जब कोई बाहर से आता तब यह चौकन्ना हो जाता, बिल्कुल सावधान हो जाता है। बाहर से जो भी अजनबी नए लोग आते हैं, मेहमान लोग आते हैं, तो ये बिल्कुल सावधान हो जाता है, क्योंकि कभी उन लोगों से ये मिला नहीं होता है। तो उनको ये क्या कहता है, जैसे अगर आप सिखाते रहे होंगे कि अगर कोई बाहर से आए तो उसे प्रणाम कहना है, गुड मॉर्निंग कहना है, तो तोता भी वही चीज़ मेहमानों से भी कहता है, जो भी बाहर से आता है उसको वही चीज़ कहता है। तो तोता कहता है, आओ जी आओ, पियो चाय खाना भी खाओ, सबका मन यह खुश कर देता, नहीं किसी से कुछ भी लेता। इतना प्यारा पक्षी, बहुत ही प्यारा पक्षी है, इतनी इसकी मीठी बोली है, आप जो सिखाएंगे वही ये बहुत आसानी से बोलता है और सबका मन हर लेता है। इतनी प्यारी मीठी बोली इसकी होती है। बदले में यह लोगों से कुछ लेता नहीं है, बल्कि उनको बहुत ही खुशी प्रदान करता है अपनी बोली से, अपनी नकल से। ठीक है, अब अगला पैराग्राफ हम लोग देखते हैं। अगले पैराग्राफ में कवि क्या कह रहे हैं, दाल चने की इसे सुहाती, हरी मिर्च भी इसको भाती, लाल चोंच लगती है प्यारी, हरे रंग पर सब बलिहारी, गंगा राम नाम है प्यारा, मीठी बोली बड़ा सहारा, सबसे राम नाम है कहता, सुनने वाला भी खुश रहता। तो तोते को क्या क्या चीज़ें पसंद है इस पैराग्राफ में, इस पंक्तियों में कवि ने बहुत ही अच्छे से बताया है कि तोते को चने की दाल और हरी मिर्च बहुत ही पसंद है। अब इसकी बनावट कैसी है, इसके कलर कैसे हैं, रंग कैसे हैं। लाल चोंच लगती है प्यारी, कह रहे हैं कि इसकी जो चोंच है, बीक है, वो किस कलर की है, लाल रंग की होती है। और तोता खुद कैसा रंग का होता है, हरे रंग का होता है, जो सब पर बलिहारी है। सब एकदम हरा रंग पसंद करते हैं, सभी लोग को हरा रंग पसंद होता है। गंगा राम नाम है प्यारा। अब इस तोते का क्या नाम बताया जा रहा है कि इस तोते का गंगा राम नाम है। मीठी बोली बड़ा सहारा, बहुत ही मीठी बोली बोलता है। सबसे राम नाम है कहता, राम राम जी, राम राम जी। जो भी घर में आता है सारे मेहमानों को कहता है राम राम जी, राम राम जी, ऐसे। तो सबसे राम नाम है कहता, सुनने वाला भी खुश रहता। तो सुनने वाले को बहुत ही आनंद आता है, बहुत ही सुख मिलता है। तो इस कविता से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें भी मीठी बोली बोलते रहना चाहिए ताकि दूसरे लोग हमसे खुश रहें, कड़वी बोली नहीं बोलना चाहिए। अब आइए देखते हैं इस लेसन में कुछ कठिन शब्द दिए गए हैं जिसके अर्थ जानने ज़रूरी हैं। नए शब्द, चौकन्ना, चौकन्ना का मतलब क्या होता है? सावधान हो जाना, सजग हो जाना, सचेत हो जाना। खुश, खुश का मतलब है प्रसन्न, हैप्पी। सुहाती, अच्छी लगती। मीठी बोली सबको अच्छी लगती है ना? हाँ, तो हमें मीठी बोली बोलना चाहती। सुहाती का अर्थ होता है अच्छी लगती। सहारा, सहारा मतलब आसरा। सहारा का मतलब होता है आसरा। भाती, यहाँ भाती का भी मतलब होता है अच्छी लगती, अच्छा लगना। अब आइए देखते हैं इस लेसन में कुछ आपको प्रश्न पूछे गए हैं। इस प्रश्न के उत्तर भी हम लोग देखते हैं। सोचें और बताएं, तोते का रंग कैसा है? तो तोता तो हम सभी ने देखा है, आपने देखा है, हमने भी देखा है, पड़ोस में देखा है, पेड़ों पर देखा है, बगीचे में देखा है, आसमान में उड़ते हुए देखा है। तो तोता किस रंग का होता है? हरे रंग का होता है, हरे रंग का होता है। दूसरा है, चोंच का रंग कैसा है? अब आपको भी पता है, आपके लेसन में पिक्चर में भी दिया हुआ है। तोते का चोंच का रंग कैसा होता है? लाल रंग का होता है। नेक्स्ट है, तोता क्या खाता है? तो तोता क्या खाता है? अब इस लेसन में बताया गया है कि तोते को चने की दाल और हरी मिर्च पसंद है। वो चने की दाल और हरी मिर्च खाता है। नेक्स्ट, तोता क्या गाता है? तोता राम नाम गाता है, राम नाम को भजता है। अगला है, तोते का नाम क्या है? तो तोते का नाम है गंगाराम। तो स्टूडेंट्स, इस कविता को अच्छे से आप लोग पढ़ेंगे और सीखेंगे। इस वीडियो को देखते हुए अगर आपको ये लेसन अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप देखिए, इस वीडियो में क्या बताया गया है तोते के बारे में, इसको आप लोग ध्यान में रखिए और इस लेसन को प्रैक्टिस करते रहिए। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में अगले लेसन के साथ। तब तक के लिए keep practicing, have a nice day ahead.